नमस्कार दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे होलाष्टक के बारे में, जो कि लगने जा रहा है 3 मार्च 2020 से लेकर होलिका दहन तक, यानी कि 9 मार्च 2020 तक। ये रहता है शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर होलिका दहन तक होलाष्टक रहता है। तो दोस्तों, होलाष्टक में कुछ शुभ कार्य वर्जित होते हैं। आज हम उन्हीं कार्यों के बारे में बात करेंगे जो होलाष्टक के समय नहीं करने चाहिए। तो आखिर वो कौन से कार्य हैं जो हम नहीं कर सकते और कुछ कार्य ऐसे भी हैं जो हम कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं विवाह के बारे में। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि विवाह एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है आदमी की लाइफ का। तो इन आठ दिनों में आप इस प्रकार की कोई भी ना तो डेट पक्की करें और ना ही विवाह से संबंधित कोई कार्य करें, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। दूसरे नंबर पर बात आती है नामकरण की या मुंडन की। तो होलाष्टक के समय अपने बच्चों का नामकरण करने से बचें और मुंडन करने से बचें। अब हम बात करते हैं भवन निर्माण की, यानी कि हर व्यक्ति का एक सपना होता है कि मुझे अपना घर बनाना है। तो होलाष्टक के समय में आप किसी नए घर में ना जाएं, किसी नए घर में आप जाने से बचें। और अगर आप घर बनवा बनवा रहे हैं तो इसकी नींव रखने से भी बचें। होलाष्टक का समय बीत जाने के बाद ही आप इस प्रकार के कार्य करें। अब जैसे कि हम बात करते हैं हवन की, यज्ञ की या कोई अनुष्ठान की, इस बारे में आप सोच रहे हैं या कोई भी आप सिद्धि के बारे में सोच रहे हैं, तो इस समय कोई संकल्प ना लें। अगर पहले से कोई संकल्प लिया हुआ है तो हाँ, आप उसको आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन इस समय में कोई संकल्प नहीं लिया जाएगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं नौकरी के बारे में। मान लीजिए आपको कोई नई नौकरी ज्वाइन करनी है और अगर संभव है तो होलाष्टक बीत जाने के बाद ही आप अपनी नई नौकरी ज्वाइन करें, और अगर ऐसा नहीं है तो अपने आसपास किसी अच्छे ज्योतिष की सलाह लेकर अच्छे मुहूर्त में आप अपनी नौकरी ज्वाइन कर सकते हैं। अब जैसे कि हमें मान लीजिए कोई भवन या वाहन खरीदना है, कोई गाड़ी खरीदनी है और आप लेने का मन बना चुके हैं, तो होलाष्टक के समय में बेहतर होगा आप रुक जाइए, अभी आप इन चीज़ों से बचें ताकि आपके लिए ये अच्छी रहे। हाँ, अब देखिए कुछ कार्य अगर पहले से चले आ रहे हैं, जैसे कि आप कोई मकान बनवा रहे हैं तो उस काम को आगे करने में कोई दिक्कत नहीं है, या ऐसा कोई भी काम जो आप पहले से कर रहे थे होलाष्टक के समय में उसे आगे बढ़ाने में कोई हर्ज नहीं है, आप उसे निश्चित तौर पर कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, होलाष्टक के समय में आप विष्णु भगवान की या अपने इष्ट देव की पूजा अवश्य करें, इसका लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। अब होलाष्टक के समय में कुछ ऐसे उपाय हैं जो आप करें तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। अगर संतान प्राप्त आप करना चाहते हैं, संतान प्राप्ति की आपकी समस्या है, तो इसके लिए आप कृष्ण भगवान की लड्डू गोपाल की फॉर्म में पूजा करें, जिसे हम ठाकुर जी भी बोलते हैं। विधि विधान से इनकी पूजा करें और आप पूजा के दौरान गाय के शुद्ध देसी घी और मिश्री से हवन कर सकते हैं, जिससे कि आपको लाभ मिलेगा। अगर आप अपने जॉब और कैरियर में तरक्की चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, इस समय आपको जौ, तिल और शक्कर मिलाकर हवन करना चाहिए, जिससे कि आपको फ़ायदा मिलेगा। अब बात करते हैं हम धन संपत्ति की। जैसे अगर आप चाहते हैं कि आपकी इनकम बढ़े, घर में धन संपत्ति बढ़े, तो क्या करना चाहिए? तो होलाष्टक में आपको कनेर के फूल, एक कनेर के फूल आते हैं, वो ले आइए और गांठ वाली हल्दी और पीली सरसों और गुड़, इन चीज़ों से हवन करिए। ये सारे हवन आप आम की लकड़ी पर कर सकते हैं। अब अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत बीमार रहता है, उसकी बीमारी जाने का नाम ही नहीं ले रही है, असाध्य रोग हो गया है, तो आप क्या करिए कि होलाष्टक में भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र का जाप करवा, करवाना सर्वोत्तम रहता है और उसके बाद आप गूगल से हवन करवाइए, जिससे आपको निश्चित तौर पर बहुत फ़ायदा मिलेगा। अब आप चाहते हैं कि आपके घर में मान लीजिए कोई गृह कलेश रहती है, घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, तो क्या करना चाहिए? तो होलाष्टक के समय में आप हनुमान चालीसा और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए, जो आपके लिए काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद रहेगा। तो दोस्तों, आज हमने बात करी होलाष्टक में क्या काम नहीं करने चाहिए और कुछ छोटे-छोटे लेकिन अच्छे कारगर उपाय जाने जो आप कर सकते हैं। दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan की तरफ से आपको आने वाली होलिका दहन और धुलैंडी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके लिए ये पर्व बहुत अच्छा रहे और मंगलमय रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।